Hi everyone, welcome back to Triple S. This is Sarwat Rashid with the new lecture on regional organizations and this might be the last lecture. इससे पहले हम अपने रीजनल ऑर्गेनाइजेशन के जितने इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो पढ़ चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो लेक्चर्स नहीं देखे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप लोग वहाँ से लेक्चर्स देख सकते हैं। उसके साथ साथ मैंने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को भी कंप्लीट करवा दिया है। अगर आप लोगों ने वो लेक्चर्स भी नहीं देखे हैं, वो लेक्चर्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और उसके साथ अगर आपको कोई भी मेरा लेक्चर देखना है, वो आप हमारे ट्रिपल एस चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के सरवत रशीद नाम से जितने भी लेक्चर्स हैं उनको सर्च कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप लोग हमारी पी डी एफ्स यानी कि जितने भी जो भी हम पढ़ा रहे हैं आप पी डी एफ्स चाहते हैं तो हमारे ट्रिपल एस चैनल के टेलीग्राम चैनल पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं या फिर हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। So before I proceed on, I request you all to please subscribe our channel Triple S and do like, share and comment. So let's get started. सबसे पहले हम बात करेंगे जी फोर ग्रुप के बारे में, यानी कि ग्रुप फोर के बारे में हम बात करेंगे। Now what is group four? देखिए क्या होता है कि जब चार कंट्रीज़ मिली, यानी कि कोई भी किसी पर्पस के लिए, पहले तो मैं आपको बता दूं, जैसे मैंने आपको बताया था कि ऑर्गेनाइजेशन की जब हम बात करते हैं, चाहे फिर वो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है या फिर वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जब ये ऑर्गेनाइजेशंस बनती हैं ये किसी अग्रीमेंट या किसी ट्रीटी के तहत जो है बनती हैं, एक दूसरे के साथ मिलती हैं, ठीक है। कोई पर्टिकुलर पर्पस होता है, उसके लिए अग्रीमेंट साइन होता है या कोई ट्रीटी साइन होती है, उसके बाद जाकर के क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशंस बनती हैं। लेकिन जब हम बात ग्रुप्स की करते हैं, चाहे फिर वो जी फोर ग्रुप है, चाहे वो जी फाइव ग्रुप है या कोई भी ग्रुप है, जी सेवन है, व्हाटसोएवर, अगर यहाँ पे हमारे पास जो ग्रुप्स बन रहे हैं ये क्या होते हैं, ये इनफॉर्मल ग्रुप्स होते हैं, यानी कि यहाँ पर किसी तरह के कोई अग्रीमेंट साइन नहीं होते हैं, यहाँ कोई ट्रीटी साइन नहीं होते, यहाँ पर इनफॉर्मल ग्रुप्स होते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं सबसे पहला जो हमारा ग्रुप है that is group group of four, यानी कि जी फोर। एंड जी फोर का काम क्या है, देखिए सबसे पहले तो ये बना कब था, ये बना 2005 में, 2005 में ये बना था। और इसका मेन मोटिव क्या था, देखिए इसमें चार कंट्रीज़ जो थी वो इसकी मेंबर नेशंस थी, इंक्लूडिंग इंडिया, यानी कि Brazil, India, Japan and Germany, ठीक है। अब ये चार कंट्रीज़ जो थी इनका काम ये चाहती क्या थी, ये इसलिए साथ आई क्योंकि ये चार की चार जो कंट्रीज़ हैं ये चाहती थी कि हमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में क्या हो, परमानेंट सीट मिल जाए। अब देखिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल क्या है ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, फिर भी आपके रिवीजन के लिए ये क्या है, यूनाइटेड नेशंस का, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का एक काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है, यानी कि एक मेन ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, जो कि सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए काम करता है। और इस यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में क्या है, सिर्फ पांच जो नेशंस हैं वो परमानेंट उनको सीट मिली है, ठीक है। पांच नेशंस जो है उनको परमानेंट सीट मिली है। वो पांच नेशंस कौन से हैं, वो पांच नेशन हैं हमारे पास रशिया, चाइना, यूएसए, and Britain, then France. तो ये जो पांच कंट्रीज़ हैं इनको क्या है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में मिली है परमानेंट सीट, यानी कि इनके पास है वहाँ पर वीटो पावर, यानी कि ये अपनी राय जो है रख सकते हैं। कोई भी डिसीजन अगर जो बाकी की कंट्रीज़ ले रही हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर या यूनाइटेड नेशन के अंदर, वहाँ पर जो ये पांच मुल्क हैं ये अपनी जो है वीटो का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि हमें ये चीज़ पसंद नहीं आई तो वो बात जो है वहीं रह जाएगी, ये मना कर सकते हैं किसी भी बात को। तो ये पांच मुल्क जो हैं ये जो इनके पास मेन पावर है, परमानेंट सीट है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की। अब जो ब्राज़ील, इंडिया, जर्मनी, जापान है, ये भी चाहते हैं कि हमें भी यहाँ पे क्या हो जाए भाई, इनकी तरह परमानेंट सीट मिल जाए, ठीक है। अब ये परमानेंट सीट चाहते हैं, यानी कि ये चाहते हैं कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पांच सीटें हैं और अब यहाँ पर ये क्या हो, इस यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो है एक्सटेंशन हो जाए, ये बढ़ जाए। So this is all about your G four G four group, जो कि काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहे हैं कि हम लोग क्या करें, हमें यहाँ पर सीट मिल जाए, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में हमें सीट मिल जाए। तो ये हमारे चार नेशंस हैं, इनको याद रखने का तरीका जो है वो रहेगा बी आई जी जे, यानी कि बिग बिग एफ एम जैसे होता है वैसे ही you have big, sorry one second, B I G यानी कि Brazil, India, Germany and J, J for Jammu कर लो, तो बिग जे है, बिग जम्मू कर लो, तो ये आपको जी फोर ग्रुप्स जो है याद हो जाएंगे। तो काम क्या है, दो हज़ार पाँच में बने हैं, दो हज़ार पाँच में बनने के बाद से इनका जो मेन एम है, जो पर्पज़ है, they want to acquire permanent seat in United Nation Security Council, ठीक है। तो ये आ गया आपका जी फोर ग्रुप्स। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग जी फाइव ग्रुप्स के बारे में। अब जी फाइव ग्रुप्स का काम क्या है, देखें जी फाइव ग्रुप्स यानी कि ग्रुप ऑफ फाइव, ये क्या है, इसकी भी स्थापना या फॉर्मेशन जो है वो टू थाउजेंड फाइव में हुई है। और ये भी इनका काम क्या था, यहाँ पर, यहाँ इनका काम था to promote dialogue between the developing and developed countries, ठीक है। इनका काम था कि ये क्या करेंगे, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं यानी कि जब डेवलप हो रही हैं, डेवलपमेंट की तरफ जा रही हैं, और वो कंट्रीज़ जो ऑलरेडी डेवलप्ड हैं, ठीक है, डेवलपिंग एंड डेवलप्ड कंट्रीज़ के बीच में इन्होंने क्या करना था, एक ये क्या करते थे, डायलॉग रखवाते थे, इनकी बातचीत करवाते थे, उसको प्रमोट करवाते थे, ठीक है। तो कौन सी कंट्रीज़ थी ये पांच हमारे पास, ये थी ब्राज़ील, ये थी चाइना, ये थी इंडिया, मैक्सिको, साउथ अफ्रीका, ठीक है। अब इनको याद रखने का ट्रिक जो है वो मैं आपको बताती हूँ, आप देख लें, अगर आपको लगता है कि आप इस ट्रिक से याद रख सकते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं रख सकते तो आप कोई और ट्रिक भी पढ़ सकते हैं। Then हम याद रखेंगे इसको C M of S B I, मुझे लगता नहीं कि इसके अलावा इसका कोई ट्रिक बनता भी है। Still C M of S B I यानी कि C for China, M for Mexico, S for South Africa, B for Brazil and I for India. तो ये आ गई हमारी फाइव नेशंस या फाइव मेंबर्स जो कि जी फाइव के क्या हैं, सदस्य हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं जी सेवन ग्रुप्स की। सॉरी, इससे पहले हम बात करेंगे जी सिक्स ग्रुप की। जी सेवन पढ़ने से पहले जी सिक्स पढ़ लेंगे। देखिए जी सिक्स ग्रुप की बात करते हैं। सबसे पहले तो कौन है इसके मेंबर्स, तो जी सिक्स ग्रुप जो है यहाँ पर काफ़ी हाईली एडवांस्ड जो हमारे इकोनॉमीज़ थी, यानी कि काफ़ी जो इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशंस थे वो जो है वो मिले, जैसे कि यूएस है, ब्रिटेन है, जर्मनी है, फ्रांस है, इटाली, जापान। ठीक है, ये जापान जैसी ये छः कंट्रीज़ जो हैं ये मिली और इन्होंने बनाया हमारे पास क्या, जी सिक्स ग्रुप। अब जी सिक्स ग्रुप बनने से पहले बेसिकली रीज़न क्या था जी सिक्स ग्रुप बनने का, तो जी सिक्स से पहले ऐसा हुआ था कि हमारे पास एक बहुत बड़ा ऑयल क्राइसिस हुआ था नाइनटीन हंड्रेड सॉरी हाँ नाइनटीन सेवेंटी थ्री में हमारे पास एक बहुत बड़ा ऑयल क्राइसिस हुआ था वर्ल्ड के अंदर। उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस भी हो गया था, मतलब काफ़ी ज़्यादा फाइनेंस जो है, इकॉनमी जो डाउन हो गई थी। तो उस वक्त क्या हुआ था, ये पाँच छः जो ये हमारे बड़े मुल्क हैं, ये छः, इन्होंने क्या किया था, ये काफ़ी इंडस्ट्रियलाइज मुल्क थे उस टाइम के, इन्होंने क्या किया, इन्होंने मिल कर के ये एक ग्रुप बनाया जहाँ पर इन्होंने क्या किया, एक इनका जो मकसद था, इनका जो पर्पस था वो ये था कि हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, एक प्लेटफॉर्म बनाएंगे जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कैसे इस क्राइसिस से बाहर आया जा सकता है या फिर जो रिसेशन हो गया है उससे हम बाहर कैसे आ सकते हैं। तो क्या हुआ, ये बना कब बना, 1975 में हमारे पास क्या बना था, जी सिक्स बना था। ठीक है, अब जी सिक्स बना हमारा 1975 में, तो एक साल के बाद जी सिक्स में हमारे पास कनाडा को 1976 के अंदर मिला दिया गया। ठीक है, क्या करना है, जी सिक्स के अंदर कनाडा को ऐड किया गया और कनाडा ऐड हुआ 1976 में, तो हमारा जो ये जी सिक्स था इसका नाम बन गया जी सेवन। अब जी सेवन जो है 1998 में जी सेवन के अंदर हमारे पास एडिशन हो जाती है रशिया की और ये बन जाता है जी एट। ठीक है, क्या बन जाता है, ये बन जाता है जी एट। और फिर यही जी एट जो है हमारा कुछ टाइम के बाद क्या होता है कि रशिया जो है ये अटैक करता है क्रीमिया पे। ठीक है, क्रीमिया एक मुल्क है, ठीक है, उस पर ये यूरोप के अंदर जा कर के अटैक करता है और यहाँ से क्या होता है, ये क्रीमिया को अटैक करके अपने अंडर कर लेता है। तो इस वजह से जो बाकी के मुल्क हैं, जैसे हमारे पास we have Germany, we have France, we have Italy, अब ये मुल्क जो है ये सारे रशिया के ख़िलाफ़ हो जाते हैं कि भाई तुमने क्यों किया ऐसा, तुमने क्रीमिया पर जाकर अटैक क्यों किया। ये सारे जो है इसका इसके विवाद करने लगते हैं, इसके अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं। इस वजह से रशिया को क्या किया जाता है, बाहर कर दिया जाता है 2014।
में, ठीक है। 2014 में क्या किया जाता है, रशिया को निकाल दिया जाता है और उसके बाद जो है हमारा ये जी सेवन जो जी एट बना था ये वापस से जी सेवन बन जाता है। तो याद रखिएगा जी सिक्स बना, जी सिक्स में हमने कनाडा को डाला तो जी सेवन बन गया। जी सेवन हमारा जो जी सेवन हमारा बना नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, ठीक है। अब जी सेवन से हमें क्या होता है, रशिया भी आ जाता है भाई एक साल के बाद, दो साल के बाद नहीं, काफ़ी सालों के बाद वैसे, आफ्टर ट्वेल्व ईयर्स, राइट। तो इसमें क्या हो जाता है कि रशिया जो है इसमें रशिया को ऐड कर दिया जाता है और रशिया यहाँ पर क्या करता है, कुछ टाइम के बाद नहीं उसको पचता नहीं है, वो क्या करता है कि अटैक कर लेता है क्रीमिया पर और यहाँ के जो बाकी मुल्क हैं ये इसके अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं। इस वजह से 2014 में रशिया को जो है हमारे जी सेवन जी एट ग्रुप से निकाल कर जी सेवन को वापस से लाया जाता है, ठीक है। अब देखें नाइनटीन, अब इसके बाद कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने आपको बताया था कि जी सेवन का जो आइडिया है या जी सिक्स का जो आइडिया था, बेसिकली जी सिक्स ही था हमारे पास। तो जी सिक्स का जो आइडिया है वो किसने दिया था? जी सिक्स का आइडिया हमारे पास आया था, प्रेसिडेंट थे जो उस वक्त फ्रांस के, यानी कि फ्रेंच प्रेसिडेंट थे हमारे वैली गिस्कार्ड, ठीक है। उन्होंने क्या किया था, ये आइडिया दिया था कि हमारे पास एक ऐसा, क्योंकि उस टाइम पे क्राइसिस काफ़ी ज़्यादा चल रहा था, काफ़ी ज़्यादा ऑयल क्राइसिस हो गया था, रिसेशन आ गया था, इकोनॉमी बहुत डाउन चली गई थी। तो इन्होंने आइडिया दिया था कि भाई ऐसा करेंगे कि हम लोग एक ग्रुप लेकर आते हैं जहाँ पे हम लोग, हम बड़ी इकोनॉमीज़ जो हैं हम ही डिस्कस करते हैं कि एटलीस्ट अब नेक्स्ट क्या करना है, how to come out of this crisis, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था, ये जी सेवन का आइडिया दिया था, जी सिक्स का आइडिया दिया था। और ये जो मैंने बताया कि फ्रेंच प्रेसिडेंट थे, ये थे वैली, हमारे ये थे वैले, सॉरी ये टाइप नहीं हो रहा है, हाँ वन सेकेंड, वैली गिस्कड, ठीक है, ये याद रखना आप, G I S C A R D, fine. So अब क्या होता है कि इन्होंने ऐसा कहा, फिर उसके बाद हमारी जो पहली मीटिंग हुई वो 1975 में हुई पेरिस के अंदर, और वहाँ पे जो है उसके बाद डिस्कशंस वगैरह हुई और फिर कैसे इस चीज़ से हमने बाहर आना है, फिर वहाँ पे क्या किया गया, पंद्रह पॉइंट्स कमनी, फिफ्टीन पॉइंट्स कमनीक कहा जाता है। अब कमनीक आपको कई बार लिखा हुआ नज़र आएगा कि फिफ्टीन पॉइंट कमनीक, ट्वेल्व पॉइंट कमनीक, ये दिस दिस कमनीक, ठीक है, ये जो ये कमनीक है। अब इस पर कंफ्यूज नहीं होना। उस टाइम पे क्या किया गया, पहली मीटिंग में 1975 के अंदर इन्होंने 15 पॉइंट कमनीक रखा, जहाँ इनने बात की क्राइसिस की बात की। अब कमनीक क्या है, इट्स काइंड ऑफ नोटिस या किसी तरह की अनाउंसमेंट की गई, ठीक है। तो वहाँ पे 15 पॉइंट्स पर डिस्कशन हुई, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, समिट हर साल किया जाता है और मीटिंग की जाती है, काइंड ऑफ एक साल हर साल में मिला जाता है। अभी की बात की जाए तो 2021 में जो हमारी मीटिंग है ये 11 से 13 जून को हुई है कॉर्नवॉल यूके के अंदर, जहाँ पे डिस्कशंस की गई हैं, जहाँ पे बातचीत की गई है कि हमने क्या करना है। अब देखें इस जो हमारा अभी रिसेंट सेट जो समिट हुआ है जी सेवन का 2021 का, यहाँ पे मोदी जी जो है यानी कि इंडिया जो है इट वॉज ऑल्सो इन्वाइटेड, क्योंकि यहाँ पर जितने भी हमारे समिट्स होते हैं इसमें कोई ना कोई मुल्क जो है वो गेस्ट रहता ही है, ठीक है।
तो यहाँ पर जो हमारे 2021 का समिट है यहाँ पे डिस्कशन की गई और वहाँ पे कहा गया कि हमने क्या करना है कि एक billion Covid vaccination around the world हमको किसी तरह भी जो है पहुँचानी ही पहुँचानी है। हमारा एम ये रहेगा कि एक बिलियन कोविड वैक्सीनेशन हमको देनी है बिना किसी बैरियर के, यानी कि बिना रोक टोक के हमें जो वैक्सीन है वो आगे पीछे पूरे वर्ल्ड में पहुँचानी है। उसके बाद क्लाइमेट चेंज की बात की, बड़े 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 मुल्कों ने क्लाइमेट चेंज की बात की कि भाई हम लोग क्लाइमेट चेंज पे बात करना चाहते हैं, हम लोग इस चीज़ को प्रोसीड करेंगे। Then US foreign policy की बात की गई। अब मैं आपको बता दूँ, जब हमारे पास डोनाल्ड ट्रंप आए थे यहाँ पर, ठीक है, जब भी कोई समिट होता था तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो हमारे इस जी सेवन के बाकी लोगों के जो मीटिंग के जो भी पॉइंट्स होते थे उससे जो है डोनाल्ड ट्रंप हमेशा भागते थे। वो ना तो क्लाइमेट चेंज को मानते थे, उनको वो यही कहते थे कि भाई मैं तो कोई कार्बन एमिशंस वगैरह पे कंट्रोल नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, वो अपने हिसाब से चलते थे। दूसरा जो है उन्होंने क्या किया था कि काफ़ी सारी चेंजेस लाई थी, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, यहाँ पर इस साल उन्होंने यहाँ पे जो बिडेन क्योंकि प्रेसिडेंट आ चुके हैं यूएस के, तो उन्होंने कहा है कि भाई हम, मैं खुल के आपके साथ काम करना चाहता हूँ, मैं वापस से क्लाइमेट चेंज की बात करूँगा, मैं वापस से I want to turn on the table again, ठीक है। तो वो फिर से जो है जो बिडेन यहाँ पर आ गए हैं। Then you have US foreign policy, US की फॉरेन पॉलिसी की डिस्कशन की गई। Then global tax policy, यानी कि पंद्रह परसेंट हमको टैक्स रखना है, मिनिमम टैक्स हमको पंद्रह रखना है ताकि सारी कंट्रीज़ जो है अच्छे से इन्वेस्ट कर पाएँ और हमारी जो इकॉनमी है वो बूस्ट हो पाए। इसके साथ साथ मैं आपको बता देती हूँ, देखो इससे पहले जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट थे तो उन्होंने डिमांड किया था कि भाई जी सेवन जी सेवन बहुत हो गया, let's talk about G eleven. अब वो कह रहे थे कि भाई अब इस जी सेवन को बढ़ाओ, जी सेवन बहुत हो गया, अब जी इलेवन कर दो, यानी कि ऐड कर दो ऑस्ट्रेलिया को, इंडिया को, साउथ अफ्रीका, साउथ कोरिया को, रशिया को, जो जी सेवन ग्रुप्स है उनमें ऐड करके इसको जी इलेवन बना दो। अब ये ये बात कर रहे थे, लेकिन सेम वही बात रशिया को जो हमारे यूरोपियन नेशंस हैं वो आने नहीं देना चाहते क्योंकि रशिया के साथ उनकी बनती नहीं है। तो वो क्या कह रहे हैं, वो इस चीज़ के अगेंस्ट खड़े हो गए, इस वजह से जी सेवन जो है हमारा जी इलेवन नहीं बन पाया अभी तक। तो जी टेन जो है वो बनने के चांसेस थे, ठीक है। तो अभी देखते हैं इस बारे में क्या बात होती है, लेकिन इस बार जो है हमारा जी इलेवन की डिस्कशन, जो हमारी जी सेवन जो है इसका समिट जो है वो कॉर्नवल में हुआ है, ठीक है। उसके साथ साथ जो 1977 से ना एक गेस्ट है, वो कौन है, वो है यूरोपियन यूनियन। यूरोपियन यूनियन जो है इसको इनवाइट किया गया था एज अ गेस्ट, और ये अब उसके बाद से यूरोपियन यूनियन जो है ये हर साल हमारे जी सेवन के क्या करती है, जितने भी जो समिट्स होते हैं उनको अटेंड करती है। फाइन, तो ये हो गए हमारे मेन पॉइंट्स। उसके साथ हम बात करते हैं, this is, यहाँ पे मैंने बोल्ड लेटर्स में लिखा है बिल्ड बैक बेटर प्लान। अब ये बिल्ड बैक बेटर प्लान क्या है, देखिए अब मैंने आपको बताया कि जो बिडेन क्योंकि प्रेसिडेंट आ गए हैं तो वो भी अब काफ़ी ज़्यादा जो एक डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं अराउंड द वर्ल्ड, तो उन्होंने क्या किया, जैसे आपने सुना होगा कि चाइना ने अभी थोड़े टाइम पहले B R L B R I initiative लाया था, यानी कि बॉर्डर रोड इनिशिएटिव, जिसे वन बेल्ट वन रोड का नाम दिया गया था। तो उसके खिलाफ कहीं ना कहीं देखा जाए, कहीं ना कहीं उसके खिलाफ जो है बिल्ड बैक बेटर जो है इन्होंने बनाया था, यानी कि जो बिडेन जो है वो काफ़ी ओपनली एक लोगों को एक ऑप्शन दे रहे हैं कि आप लोग जो है हम लोग इस चीज़ ये प्लान लेकर के चलेंगे ताकि हम इंफ्रास्ट्रक्चर को क्या कर पाएँ और इकोनॉमी को हम बूस्ट कर पाएँ। यानी कि कोई भी मुल्क अगर किसी तरह के भी लोन वगैरह में है तो ये अपने इस प्लान के द्वारा उनकी हेल्प करने के लिए तैयार हैं, ठीक है। तो एक तरफ से देखा जाए क्योंकि चाइना ने काफ़ी सारे नेशंस को अपने ओ बी ओ आर में यानी कि बी आर आई जो हमारा बॉर्डर रोड इनिशिएटिव उनने निकाला था चाइना ने, उसमें क्या किया था, इसने काफ़ी ज़्यादा मुल्कों को लोन वगैरह दिया था और जैसे श्रीलंका वगैरह जैसे मुल्क जो है वो उसमें डूब चुके थे, तो उसके अगेंस्ट उसके जो है हाँ उसके अब उसको बंद करने के लिए, उसको रोकने के लिए कहीं ना कहीं इन्होंने जो बिडेन ने ये जो प्लान है हमारे पास निकाला है, एक इनिशिएटिव लिया है बाय जी सेवन कंट्रीज़, और ये इनिशिएटिव जो है काफ़ी हेल्पफुल भी रहेगा और काफ़ी कंट्रीज़ जो है ओपनली इसके साथ भी हैं। तो ये था हमारा G seven group. Next we will talk about G twenty, ठीक है। जी ट्वेंटी जो है हमारा, हम जी ट्वेंटी की बात करते हैं। देखिए जी ट्वेंटी में हमारे पास ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, ठीक है, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी। आपको मैं एक और चीज़ बताऊँ, देखिए कई बार हमारे पास ना जी इलेवन में कई बार G twenty G sorry G eleven की जगह डी इलेवन भी लिखा होता है, तो उस पर कंफ्यूज मत होना, वो भी डी इलेवन का मतलब भी आ, मतलब ये है डेमोक्रेटिक इलेवन, जो कि जी इलेवन का दूसरा नाम है, तो इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, फाइन। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं जी ट्वेंटी ग्रुप्स की। जी ट्वेंटी ग्रुप जो है हमारा यानी कि ग्रुप ऑफ ट्वेंटी नेशंस, ठीक है। अब ये ट्वेंटी नेशंस जो है ये कब बना, ये हमारा ग्रुप, ये बना हमारा ट्वेंटी सिक्स सितंबर नाइनटीन नाइन्टी नाइन में हमारा ये ग्रुप बना। इसका पर्पस क्या था? पर्पस था कि हम लोग डिस्कशन करेंगे क्लाइमेट चेंज पर, अपने इकोनॉमी में बात करेंगे एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट की, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेकर के, इकोनॉमी को लेकर के, क्लाइमेट चेंज लेकर के हम इन चीज़ों के बारे में डिस्कशन करेंगे। चलिए अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं what is sustainable development, इसका क्या मतलब है। हर जगह पे पॉइंट्स आते हैं कि सस्टेन सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्लान और ये सब चीज़ें, आप मुझे बताएं कि ये क्या होता है और इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। अब देखिए सबसे पहला जो इनका जी ट्वेंटी नेशंस है, इनका पहला समिट दो हज़ार बीस में हुआ था, जो कि वॉशिंगटन डीसी के अंदर हुआ था, ठीक है। उससे पहले क्या होता था कि ये हर साल में दो दो बारी ये जो हमारे समिट होते थे दो हज़ार आठ के बाद, लेकिन दो हज़ार ग्यारह से क्या हो रहा है कि हमारे ये जो जी ट्वेंटी के समिट्स हैं ये सिर्फ एक बार ही हो रहे हैं, ठीक है। स्पेन जो है यहाँ पर इसको as a permanent guest consider किया जाता है, यानी कि जैसे मैंने आपको बताया कि यूरोपियन यूनियन जो है वो जी सेवन में एज अ परमानेंट गेस्ट काम कर रहे हैं, वैसे यहाँ पे जो जी ट्वेंटी में हमारे पास स्पेन जो है वो एज अ परमानेंट गेस्ट आता है। दो हज़ार बीस का जो समिट हुआ था वो सऊदी अरेबिया में हुआ था। ये क्या हो गया था, थोड़ा पोस्टपोन हो गया था कोविड के कारण, फिर लेकिन इसको वर्चुअली जो है वो कर कंडक्ट किया गया था। Then 2021 का जो समिट है वो इटली में, और 2022 का जो होने वाला है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये 2022 का जो हमारा जी ट्वेंटी का समिट है ये इंडिया के अंदर होने वाला है, तो ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब मेंबर्स की बात करेंगे तो मेंबर्स इसके कितने हैं, 20, क्योंकि जी ट्वेंटी है तो जी ट्वेंटी से ही पता चल रहा है कि इसके जो मेंबर्स हैं वो ट्वेंटी मेंबर्स हैं। अब ट्वेंटी मेंबर्स कौन कौन से हैं, वो है Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, United Kingdom, US and European Union. अब इसमें कंफ्यूज होने वाली बात तो है ही क्योंकि इतने सारे नेशंस हैं, याद रखना मुश्किल है। पहले तो आप इसका कोई ट्रिक याद कर लें, जैसे मैंने इसका ट्रिक याद रखा है S S one second S triple S, जहाँ पे आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, triple S, then one second G U, यार यहाँ पे टाइप नहीं हो रहा है, okay fine. So triple S G U R U guru, ठीक है, ट्रिपल एस के जो गुरु हैं वो कौन है, सुमित सर है। ट्रिपल एस के ट्रिपल एस गुरु जी, गुरु है तो इज्जत भी दो, Guru ji, fine. Face F A C E face, ठीक है, I T I Mexico M, S S C Guru ji face I T I Mexico in cab. अब इसका कोई मतलब नहीं है, प्लीज़ इस पर हंसना मत, इसका कोई मतलब नहीं है। अगर आपको याद रहते तो वेल एंड गुड, नहीं याद रहते तो ठीक है। मैंने इसको ऐसे याद रखा है कि ट्रिपल एस के जो गुरुजी हैं उन्होंने फेस किया I T I के एग्ज़ाम को मैक्सिको में जा कर के कैब के अंदर बैठकर, ठीक है। अब मैंने इसको ऐसे याद रखा है, you can remember it in any way, कोई भी आप लोग इसका एक्रोनॉम बना सकते हैं, कोई भी आपको निमोनिक याद रहता है आप रखें, ठीक है, कोई भी ट्रिक ले सकते हैं आप। तो एस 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 हो गया हमारे पास, सऊदी अरेबिया, साउथ अफ्रीका, ठीक है। उसके बाद हमारे पास Saudi Arabia, South Africa, South Korea, जो कि मैंने यहाँ शायद नहीं लिखा है साउथ कोरिया। तो उसके बाद you have Guru G you are you, तो जी से आपका आ जाएगा this Germany, you से आपका यूनाइटेड स्टेट्स आ जाएगा, ठीक है, और यूनाइटेड किंगडम आ जाएगा, आर से आपका रशिया आ जाएगा, रिपब्लिक ऑफ कोरिया या रशिया कुछ भी ले लो। Then G I J I है आपके पास, तो जे आई से आप ले सकते हैं अपना जापान, एंड I से आपका इंडिया, then F से आपका <clears throat> France हो जाएगा, ए से अर्जेंटीना हो जाएगा, सी से आपका चाइना हो जाएगा, ई से आपका यहाँ पे यूरोपियन यूनियन हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके आप देख लें, I T I M E जो आई से आपका इंडोनेशिया हो जाएगा, टी से आपका टर्की हो जाएगा, आई से आपका इटली हो जाएगा, मैक्सिको तो यहाँ पर खुद ही आ गया है। Then you have C A B cab, cab से आप कनाडा लेकर के चलें, फिर ए से आपका ऑस्ट्रेलिया बच गया, ऑस्ट्रेलिया लेके चले, एंड बी से आपका जो है कौन सा ब्राज़ील लेकर के चले। तो ये हो गए आपके पूरे ट्वेंटी नेशंस जो कि मैंने याद रखे हैं। Triple S Guruji face I T I exam, जो भी I T I लिखे होंगे, I T I Mexico in cab, ठीक है। तो ये ऐसे आपको याद रह जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट नेशंस है। इसके साथ क्योंकि इसमें बीस मुल्क है और काफ़ी बड़े बड़े नेशंस इसमें इंक्लूडेड है, जैसे चाइना हो गया, इंडिया हो गया, तो यहाँ पे जो है ये टोटल पॉपुलेशन जो इस जी ट्वेंटी ग्रुप के अंदर कवर होती है वो होती है two hundred and thirty, sorry two third of the total population, sorry okay two third of the total population. और उसके साथ साथ ट्रेड की बात करेंगे तो सेवेंटी फाइव पॉइंट एट जो total seventy five point eight percent of total trade जो है वो इस हमारे जी ट्वेंटी ग्रुप के अंडर कवर होता है, यानी कि यहाँ पर हमारे जी ट्वेंटी के अंदर इन नेशंस के अंडर seventy five point eight percent जो है हमारा वर्ल्ड ट्रेड कवर होता है। तो this is all about your G twenty groups, ठीक है। याद रखेंगे दो हज़ार बाईस में जो हमारा जी ट्वेंटी का समिट है वो इंडिया में होने वाला है, दो हज़ार इक्कीस का इटली में, दो हज़ार बीस में सऊदी अरेबिया में हुआ था, परमानेंट गेस्ट जो है स्पेन है, दो हज़ार आठ में पहला समिट हुआ था वॉशिंगटन डीसी के अंदर, ठीक है। बात जो है यहाँ पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इकोनॉमी और क्लाइमेट चेंज की की जाती है। इसके साथ साथ आपको मैंने बताया था, ये याद रखिएगा कि बिल्ड बैक बेटर प्लान ये किसने दिया है, ये जो बोटन जो जो सॉरी जो बिडन ने प्रपोज किया है इन जी सेवन जो हमारा समिट हुआ है अभी रिसेंटली फोर्टी सेवन समिट जो कि हमारा कॉर्नवाल में हुआ था, वहाँ पर जो हमारे जो बिडन है उन्होंने इस चीज़ को सजेस्ट किया है। उसके साथ साथ जो है समिट इंडिया में कब हुई, सॉरी यहाँ पे कॉर्नवाल में हुआ कब था, ये ग्यारह से तेईस जून दो हज़ार इक्कीस को हुआ है। तो उसके साथ साथ क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस किए गए हैं यहाँ पर कि हमें कोविड वैक्सीनेशंस प्रोवाइड करनी है अराउंड द वर्ल्ड, उसके बाद क्लाइमेट चेंज की बात करनी है, उसके साथ साथ यूएस फॉरेन पॉलिसी की बात की गई, प्लस हमारी जो ग्लोबल टैक्स पॉलिसी है इसकी बात की गई, ठीक है। अब कोई कभी आपसे पूछे जी इलेवन का जो आइडिया है वो किसने दिया, तो वो डोनाल्ड ट्रंप ने दिया था, ठीक है। और उसके बाद नाइनटीन सेवेंटी सेवन से हमारे पास, हाँ, यूरोपियन यूनियन, देखिए यहाँ पे पूछ सकते हैं कि जी सेवन का परमानेंट गेस्ट कौन है, तो वो हमारे पास यूरोपियन यूनियन है। उसके बाद पूछ सकते हैं कि रशिया जो है वो कौन से ईयर में रशिया जी सेवन में ऐड हुआ था और जी एट बन गया था, तो वो हमारे नाइनटीन एट नाइन्टी एट में निकला था, आया था। और नाइनटीन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स में कनाडा ऐड हुआ था। रशिया को एक्सपेल कब किया गया था, रशिया को बाहर निकाला कब गया था, तो ये टू थाउजेंड फोर्टीन में निकाला गया था। So this is all about your Regional organisations. इसके अलावा भी अगर कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर आपको लगता है कि मैं कहीं पे कोई गलती कर रही हूँ बाई चांस, तो वो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन चेक कर लीजिए, क्योंकि मैं जो भी मेरे से गलती होती है, कोई भी मिस्टेक्स होती है, मैं उसको पहले ही कमेंट सेक्शन में पिन कर देती हूँ। पहले तो मैं कोशिश करती हूँ कि कोई गलती हो ना, लेकिन अगर बाई चांस कुछ टाइपिंग एरर हो जाता है या कुछ बोलने में कोई एरर हो जाता है, कोई स्लिप ऑफ टंग होता है, तो उसे आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मैं कमेंट सेक्शन में उसे पिन कर देती हूँ। इसके साथ साथ जितने भी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन के पीडीएफ है, मैं एज सून एज मेरे से हो सकेगा मैं इसे टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूँगी। आप मुझे टेलीग्राम पर हमारे चैनल को, टेलीग्राम चैनल को सॉरी फॉलो कर सकते हैं। उसके साथ साथ मुझे इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thank you so much and मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। All the best for your exams.